Welcome back guys. सो जैसे कि आपको पता है ये हमारा wild betta channoides है, तो इन्होंने हाल ही में ब्रीड किया था, बट उसके बाद क्या हुआ, कैसा ये ब्रीड करते हैं और इनका अभी क्या update है, ये चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आज हम बात करेंगे। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है अमान और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल aasmaanaqventure। सो जैसे कि अभी आप ये aquarium देख रहे हैं, हमारे नियॉन्स पूरे अच्छे तरीके से सेटल हो चुके हैं और साइज में भी आपको ग्रोथ दिख रहा होगा उनका। और यहाँ पे हमारा betta चिनॉइड है, जो मेल है उसका कलर देख सकते हैं, कलर देख के आपको समझ जाएगा कि वो मेल है। सो, जैसे कि अभी आप ये सेटअप देख सकते हैं, पहले हमारा काफ़ी छोटा टैंक था वन फीट का, मतलब बहुत छोटे साइज़ में था, जिस वजह से आपको मतलब कहीं ना कहीं दिख रहा रहेगा कि वो पूरी तरीके से सेटल नहीं हुए थे। बट इस वाले aquarium में अभी आप अगर देखोगे, यहाँ पे मैंने उसे फीड भी दिया है। फूड में मोस्टली तो मैं इन्हें लाइव फीड ही देता हूँ, बट अभी आप अगर देख रहे हैं तो ये मैंने इन्हें एनिमल हार्ट मिक्स फीड किया था और वो लेके देखिए पीछे भी चले गया। सो, अभी इस तरीके का aquarium जब आप देते हैं ऐसे सारे फिशेस को, तो वो उसमें बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, जिस वजह से आपको उनका पूरा पोटेंशियल नज़र आएगा। क्योंकि लास्ट टाइम ऐसा भी हुआ था कि मुझे कन्फ्यूजन हो गया था कि वो पैर है या नहीं है, मुझे ऐसा डाउट आ रहा था या तो दोनों मेल है या तो दोनों फीमेल है। जिस हिसाब से वो मतलब फाइट कर रहे थे, जिसे हम फीमेल समझ रहे थे वो भी एक बार मेल को अटैक कर रही थी, उस वजह से मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद से ये पैर नहीं है। बट अभी आप देख सकते हैं इनको अच्छा खासा हमने सेटअप दिया है, जैसे ब्राउन वाटर है और हाइडिंग स्पेस आप अगर देखोगे, मैंने कोकोनट शेल तो रखा है, उसके साथ साथ पीछे उनको बहुत ज़्यादा स्पेस है हाइड करने के लिए, जिस वजह से वो अपना पूरा पोटेंशियल शो कर रहे हैं, क्योंकि उन, उन्हें एकदम नेचुरल फील आ रहा है और वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल फील कर रहे हैं इस aquarium में। एनिमल हार्ट मिक्स हमारे जो नियॉन्स है वो भी बहुत अच्छे से खा रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा इंटरैक्टिव फिश है, जैसे आप अगर ऊपर हाथ रखोगे तो ये फटाक से आ जाते हैं खाने के लिए। सो, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। हालांकि पहले एक बार मैंने neon लाया था जब वो सर्वाइव नहीं किया था उन्होंने, बट इस बार ये काफ़ी अच्छे सेट हो चुके हैं। लेकिन neon रखने का जो मेरा मेन मोटो है, मतलब ऐसा नहीं था कि मैं neon लेना चाह रहा था, बट चेनॉइड जो है ये थोड़ा हाइड करके रहते हैं, उस वजह से मैंने सोचा टैंक में थोड़ा सा फिशेस अगर सामने दिखेगी तो वो थोड़ा और beautiful लगेगा। और पहले मैंने दूसरी फिश सोचा था, जैसे एम्बर टेट्रा, अगर आपको पता होगी तो एम्बर टेट्रा मैंने सोचा था इसमें रखने के लिए, लेकिन फिर बाद में मैंने सोचा कि एम्बर थोड़ा मतलब ऑरेंजिश शेड है तो इतना ज़्यादा वो उठ के नहीं आएगा। हालांकि बहुत beautiful फिश रहते हैं वो, लेकिन हमें कम फिशेस ही रखना था, ज़्यादा इसमें मतलब वैरायटीज़ नहीं रखना है। उस वजह से मैंने सोचा कोई ऐसी फिश रखते हैं जो बहुत अच्छे तरीके से दिख के आए। सो neon बहुत अच्छा काम कर रही है। और कार्डिनल्स भी मैंने इस वजह से नहीं डाला था कि उसका साइज़ थोड़ा ज़्यादा ग्रो हो जाता है, थोड़े ज़्यादा थिक रहते हैं इससे, तो मैंने सोचा कि फ़िलहाल neon से ही ट्राई करते हैं। और आप देख सकते हैं हमारा टैंक कितना खूबसूरत लग रहा है। और corydoras भी आप देखिए अच्छे खासे हेल्दी हो गए, पहले आपने देखा होगा काफ़ी वीक थे, लेकिन अभी पूरे हेल्दी हो चुके हैं। ये चेनॉइड की फीमेल भी देखिए उनके साथ है और यहाँ पर ये मेल है। और एक लीफ के नीचे आप अगर देखोगे तो वहाँ पर हमारा स्टारलाइट pleco है। ये भी यूजुअली हाइड ही करते रहते हैं, लेकिन सामने बहुत सारे लीफ लीव्स वगैरह है तो लीव्स के नीचे भी रहते हैं, कोकोनट शेल के अंदर भी जाते हैं। काफ़ी टाइम मतलब वो बाहर भी दिखते हैं। मैंने सोचा था कि शायद मुश्किल हो जाएगा एक बार उन्हें रिलीज़ करने के बाद दोबारा देखना, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम वो बाहर भी रहते हैं और उनका भी साइज़ में ग्रोथ आप देख सकते हैं। शायद इसमें नहीं समझ रहा होगा क्योंकि वो पूरी तरीके से बाहर नहीं है, फिर भी मैं कोशिश करूँगा आपको अच्छे से एक बार दिखाऊंगा। सो ये जो हमारा aquarium है, ये पूरा इसका ओवरऑल लुक है जो पूरी तरीके से नेचुरल फील देता है, क्योंकि betta channoides अगर जब हमारे पास आए थे तभी आप देखोगे और उससे अभी आप कंपेयर करोगे तो जो इनका रियल कलर है जिसके लिए मैंने लिया था वो कलर ये अब जाके शो कर रहे हैं। हालांकि फीमेल में कलर एकदम लाइट दिख रहा रहेगा, लेकिन मैं आपको फीमेल का कलर भी दिखाऊंगा, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि इन्होंने ब्रीड किया था, सो ब्रीड करते वक्त का जो इनका कलर रहता है मेल का, तो जैसा आप देख रहे हैं इससे समझ लीजिए थोड़ा सा और डार्क हो गया था, लेकिन फीमेल का जो कलर अभी आप देख रहे हो उससे पूरी, पूरा डिफरेंट था, पूरा डिफरेंट। सो चलिए मैं आपको एक बार ब्रीडिंग के टाइम पे क्या हुआ वो दिखा देता हूँ। सो, इसमें आप देखिए फीमेल का कलर आपको कैसा नज़र आ रहा होगा, और ये सेम बेटा की तरह ही ब्रीड करते हैं दोनों, मतलब एक दूसरे के पास जाके फिर फीमेल एग ले करती है और मेल बबल नेस्ट में नहीं लगाता, ये जो मेल है ये एग्स को अपने मुंह में रखता है। अभी आपको उनका प्रोसेस भी मैं दिखाऊंगा, आप जस्ट देखते रहिए। देखिए ये मतलब मुझे देख के तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी, लेकिन बाद में मैंने सोचा इसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, जिस वजह से मैंने ज़्यादा क्लिप्स कैप्चर नहीं किए। अभी आप देखिए ये नॉर्मल जो बेटा का मेटिंग प्रोसेस होता है ना, वैसा ही कर रहे हैं वो। ऐसा करने के बाद फीमेल एग्स ले करती है, लेकिन मैं अच्छे से नहीं कैप्चर कर पाया। यही सारी चीज़ देख के फिर मैं चला गया था, क्योंकि मैं उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। एक दिन तक दिख रहा था कि मेल के मतलब मुंह में एग्स है, पूरा उसका गिल्स वगैरह ओपन दिख रहा था, बट बाद में शायद उसने खा लिया, क्योंकि जहाँ तक कि आ, मुझे पता है इनिशियल जब ये ब्रीड करते हैं तो उस टाइम पे ऐसा होता है कि वो एग्स को नहीं संभाल पाते हैं। हालांकि बहुत सारी फिशेज में ऐसा होता है, डिस्कस में भी काफ़ी टाइम के बाद ही आपको सक्सेस मिलता है। सो, जब इमेच्योर रहते हैं तो ये सारी चीज़ें होती है, एग्स वो खा लेते हैं या तो बेबीज़ खा लेते हैं, ये सारी चीज़ें तो बहुत कॉमन है। बस अभी हम वेट कर रहे हैं कि ये नेक्स्ट टाइम कब ब्रीड करते हैं। ब्रीड करने के बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हमें सक्सेस भी मिल जाएगा, नहीं भी मिला तो कुछ अटेम्प्ट्स के बाद तो मिलेगा ही, बट ये कंफर्म हो गया है कि ये एक पेयर है, दोनों मेल फीमेल ही है। सो लाइव फीड की अगर मैं बात करूँ तो मैंने ग्रिंडल वॉर्म्स भी देता हूँ, ट्यूबीफिक्स भी देता हूँ, ब्लड वॉर्म्स भी देता हूँ, मतलब वेराइटीज़ देता हूँ। और पैलेट्स वगैरह तो अभी तक मैंने कुछ स्टार्ट नहीं किया है, जैसे मैंने बताया एनिमल हार्ट मिक्स में कभी-कभी फीड कर देता हूँ इन्हें। अब हमारे पास लेकिन प्लेकोज भी है तो हमें फ्लेक्स वगैरह या तो फिर एल्गी वेफर्स ये देना पड़ेगा, क्योंकि नॉन वेज फूड खा के उनको जो है स्टमक रिलेटेड काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है।
और अभी अगर मैं इन्हें वॉर्म्स भी देता हूँ तो थोड़ा मुझे ज़्यादा फीड करना पड़ता है, क्योंकि आपको पता है कि ये neon कितने ज़्यादा फास्ट होते हैं। सो, अगर वैसा ही चलता रहा तो फिर वो चेनॉइड्स को खाने ही नहीं देंगे, बट मैं ध्यान से अच्छे से फीड करता हूँ ताकि सारे फिशेस को फीड मिल जाए। आप देख सकते हैं ये मेल चेनॉइड का स्टमक आपको दिख रहा होगा काफ़ी भरा हुआ है, क्योंकि उसने अच्छे तरीके से खाना खा लिया है। फीमेल का भी स्टमक फुल हो गया है। सो बस अभी मैं वेट कर रहा हूँ कि नेक्स्ट बार ये कब ब्रीड करते हैं, क्योंकि हमारा पूरा मोटो जो था इस टैंक को सेट करने का वो हमारे चेनॉइड्स के लिए ही था। मैं सोच रहा था कि एक और पेयर भी लूँ, बट अभी फ़िलहाल ये ब्रीड करना स्टार्ट कर रहे हैं, तो लेट्स सी जो हमारे पास पेयर है वो कितना अच्छे से ब्रीड करता है। और ये काफ़ी एक्सपेंसिव भी आते हैं। पिछली बार मुझे थोड़े सस्ते में मिल गए थे, लेकिन मुझे हमेशा उतने कम प्राइस में नहीं मिलेंगे। सो इस वजह से अभी फ़िलहाल तो मैं और एक्स्ट्रा स्पेंड नहीं करना चाह रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्पेंड ऑलरेडी हो चुका है। लेकिन aquarium देखिए जितना हमने स्पेंड किया है, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं, थोड़ा ही हुआ है, लेकिन फिर भी और एक्स्ट्रा ना करे तो ही बेटर है, क्योंकि हमारा aquarium पूरी तरीके से एक बहुत प्यारा एकदम नेचुरल लुक दे रहा है और बहुत खूबसूरत लग रहा है। जैसा सोचा था एज पर माई एक्सपेक्टेशन मैंने इसको सेट कर लिया है। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगी। और आपको अगर कोई क्वेश्चंस होता है गाइस, सो बेटर होगा कि आप मुझे उसके ऊपर इंस्टाग्राम के ऊपर डीएम कर लीजिए, क्योंकि कमेंट में कई बार वो मिस होने के चांसेस रहते हैं। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching and happy fishkeeping.